दोस्तों, अगर आपने देखा होगा कि अपने mobile का अगर डिस्प्ले ऑन है, डिस्प्ले चल रहा है, लेकिन touchpad नहीं काम कर रहा है, तो आप mobile को ऑपरेट नहीं कर सकते। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक दिखाने वाला हूं कि वो अगर आप करोगे तो आप अपना touchpad खराब होने के बाद भी अपने mobile को बड़ी ही आसानी से यूज कर सकते हो, इस्तेमाल कर सकते हो। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश, आप देख रहे हैं technical teacher. तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों ये मेरा सैमसंग का फ़ोन है और मैं टच कर रहा हूँ, लेकिन कुछ भी हो नहीं रहा क्योंकि इसका जो touchpad है इस फ़ोन का वो ख़राब हो चुका है। तो इस वीडियो में विदाउट हम touchpad ख़राब होने के बाद भी कैसे इसे रिपेयर कर सकते हैं या फिर कैसे हम इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको एक ओटीजी जो होता है, ओटीजी जो पोर्ट होती है उसे आपको लेना पड़ेगा और एक माउस जो है आपको लेना पड़ेगा। तो 99 रुपीज़ में आसानी से डेढ़ सौ रुपये के अंदर ही आपको ये माउस जो है ये मिल जाएगा। आप अमेजन फ्लिपकार्ट से कहाँ से भी खरीद कर सकते हो। तो इसको ऐसे कनेक्ट करना है और हमारा जो ओटीजी जहाँ पे सपोर्ट होता है उसमें वहाँ पर इसे प्लग इन करना है। तो आपका ओटीजी सपोर्ट अगर फ़ोन में है और वो एनेबल है तो ये ट्रिक काम करने वाली है, ठीक है। तो हमने माउस जो है इस प्रकार से कनेक्ट कर दिया है। अब मैं दिखाना चाहूँगा कि अच्छे तरीके से मैंने माउस जो है यहाँ पे कनेक्ट कर लिया है यूएसबी केबल से। और जैसे मैं यहाँ से माउस घुमाऊंगा तो यहाँ पर जो कर्सर है आप देख सकते हो कि कर्सर जो है वो मूव हो रहा है। तो हम touchpad खराब होने के बाद इसे इनपुट नहीं दे सकते, लेकिन इस माउस के मदद से, यूएसबी माउस की मदद से आप यहाँ पर बहुत ही कुछ भी आप ऑपरेट कर सकते हो, आपको कोई यहाँ पे एरर नहीं आने वाली है। आप बेझिझक कोई भी एप्लीकेशन जैसे हम touchpad से करते हैं इसी प्रकार से हम इसे जो है वो कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि इस प्रकार से माउस जो है वो आ जाता है, नोटिफिकेशन में यहाँ पे आपको दिखा रहा था। तो आप सभी फंक्शन को आप यूज़ कर सकते हो माउस के साथ। अगर आपको डाटा यहाँ से रिकवर भी आप इस प्रकार से कर सकते हो तो माउस ले लीजिए और इसे ऑपरेट कीजिए।
तो दोस्तों इस प्रकार के जो टेक्निकल के वीडियो है, आप ये जो technical teacher जो यूट्यूब चैनल देख रहे हो तो इस चैनल पे रोज़ एक नया टेक्निकल से रिलेटेड वीडियो जो है मैं यहाँ पे पोस्ट करता हूँ, जिससे आप कुछ नया सीख सकते हो। तो अभी तक आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और Subscribe के बाद में जो बेल आइकॉन आता है इस पर टैप कर कर ऑल पर टैप कीजिए, ताकि मैं कुछ नया वीडियो बना सकूँ तो इसके जो नोटिफिकेशन है आपको जल्द से जल्द मिल सकेंगे। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।